तो गाइस देडपूल 2 का 2 मिनट 40 सेकिंड का ओफिशल टेलर सामने आ चुका है जिसमें अब हमें पता है कि केबल किसके पीछे है डेडपूल 2 का कोई अलग नाम नहीं है इसे सिंपली कहा जा रहा है डीपी 2 और इस टेलर में पिछले टेलर से भी जादा कैक्टर्स दिख च इसका वेट नहीं कर सकता तो गाइस मैं हूँ अमन सिना और आज मैं ब्रेकडाउन करने जा रहा हूँ डेडपूल 2 के ओफिशल टेलर का तो स्पोलर्स का धियान रखते हुए चले शूर करते हैं तो अभी तक हम डेडपूल 2 के एक टीजर और एक ट्रेलर का ब्रेकडाउन हो सकते हैं पुराने या नए या फिर ये सीक्रेट कैमियो हो सकता है एक नए वुलवरीन का पर चलिए पहले इस टेलर का ब्रेकडाउन करते हैं ये टेलर शुरू होता है दोपिंदर के एक रोमेंटिक गाने को इंजॉय करते हुए जिसके ठीक बाद हमारे हीरो की एंट्र कर रहा है चाहे हम बात करें इस फ्लोर फाइट की या इस फ्यूनिरल की या इस अजीब सी जगह की या फिर इस ट्रिप क्लब फाइट की जहां डेडपुल हीलस पहन के लड़ रहा है इसे कहते हैं असली टैलेंट पर यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि दोपिंदर प्रॉपर मर्सेनेरी बन चुका है और इसलिए वो वेनेसा से दूर अपने काम को पूरा करके वापिस घर आ रहा है यहां डेडपुल वेनेसा से यह भी कह रहा है कि उसने दुनिया के सारे ग्लूटन को स्पेस में फेक दिया है यह नॉड है सूपर मैन 4 क्वेस्ट फॉर पर नुक्लियर वेपन जरू स्पेस में भेज देता है इसके बाद हमें दिखता है यह शॉट वो भी CGI के साथ हमें रिसेंटली यह भी पता चला है कि हाल ही में हुए रिशूट्स में केबल और डॉमिनो को थोड़ा भारी दिखाने की कोशिश हो रही है जो कि होनी भी चाह आते हैं कि जॉश ब्रोलिन इस मुवी में तो विलन का रोल नहीं प्ले कर रहे तो most probably असली विलन है यह DMC वाले जिसका नोर दोपिंदर ट्रेलर के शुरू में दे चुका है डेड़पूल के devil may care attitude के बारे हैं बात करके साथी साथ आप फैंस यह जानकर ज़रूर खुश हो हमें Deadpool के wet on wet teaser में दिखी थी यह जगह हमें trailer में आगे भी दिखती है जिसको कई fans x mention समझ रहे थे पर यह जगह x mention नहीं है हालाकि Deadpool 2 की shooting x mention में हुई है पर इस बारे में हम आगे बात करेंगे तो इसी जगह हमें आगे Deadpool का black and white version दिख रहा है जो की nod है comic के x force के Deadpool को पर यह color correction most probably Julian Dennison के character के फैलाई हुए आग की वज़े से हुआ है फिर हमें आगे trailer में दिखते है blind L, Negasonic Teenage Warhead, Colossus और Professor X की chair पर बैठा Deadpool तो यहाँ वही same joke repeat होगा कि x mention इतना खाली क्यों है जैसे कि studio के बास बाकी actors को दिखाने के पैसे ही नहीं थे प्लस trailer में हमें आगे दिखता है Blackbird जो की X-Man का jet है तो officially अभी कुछ announce नहीं हुआ कि X-Man franchise के और कौन-कौन से character हमें movie में दिखेंगे पर हमारी उमीदे थोड़ी बड़ी हुई है अब बात करते है X-Force की फिलाल trailer को देखके हमें इतना ही पता चल रहा है कि इस group में Deadpool और Domino पक्का है पर इनके साथ साथ बाकी characters है Serge जो की electricity को generate और manipulate कर सकती है Bedlam जो की electromagnetic field generate और project कर सकता है और most probably इस shot में cable के साथ ऐसा bedlam ही कर रहा है जहां हम Julian Dennison को भी spot कर सकते हैं इसके बाद X-Force में है Peter Wisdom जो की comics में एक British spy था और Shatter Star जो की comics में cable की army का एक member था हाला कि इस team में Bill Skarskaard का character भी है पर अभी हमें यह नहीं पता कि उनका role क्या है तो Deadpool officially इस team को X-Force नाम दे रहा है यह बोलते हुए कि उसे इतने यंग character चाहिए कि वो इस franchise को 10-12 साल तक चला सके इस franchise को इतना लंबा चलाओ कि हमारे बच्चे के भी बच्चे देखे पर यह sign X-Force का कम और Wakanda Forever का ज बता रहा है कि हम फैंस बिल्कुल भी ना भूले कि यह movie R-rated होगी तो 16 साल से कम बच्चे इस movie को ना देखें या फिर देख लें पर पायर्टे प्रिंट ना देखें ट्रेलर के खतम होने से पहले Deadpool और वीजल कहते हैं कि इस second part इतना awesome होगा कि third part लाने की ज़रुत ही नहीं ह यहां most probably Disney Fox डील की वएसे ऐसी बाते हो रही है या फिर वीजल का role play कर रहे टीजे मिलर की controversy को लेके बात हो रही है पर चाहे जो भी हो यह तो पुरी तरह clear है कि यह movie awesome होने वाली है recently इस movie का screen test score सामने आया जो की है 98% तो यह score अब हम fans को और बेचैन कर रहा है इस सल बहुत पैसे जोड़ने होंगे इन superhero movies के लिए तो guys यह था Deadpool 2 के official trailer का breakdown यह movie आग लगा देने वाली है पर फिर भी अगर मुझसे कोई detail miss हो गई हो या आपके वास कोई नया fact है Deadpool से related तो please मैं current पर ज़रूर बताएं साथी साथ मुझे यह बताएं कि आपके हिसाफ से Disney Fox की deal का Josh Brolin के 5 movie के contract पर क्या असर पड़ेगा क्योंकि Josh Brolin already MCU में Thanos का role play कर रहे हैं उपर से latest superhero news और awesome superhero facts के लिए हम Facebook, Twitter, Instagram और Google Plus से follow करना ना भूले हम हर जगा है तो guys अगर आप Deadpool की comics में interest रखते हैं तो मैं आपको हमारी Deadpool के लिए मार्वल उनिवर्स playlist recommend करूंगा साथी साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like और share ज़रूर करें और इसे कई सारे super content के लिए हमारे channel को subscribe करना ना भूले Thank you guys, this is Aman Sina and you are super super, peace